अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे Owners' Equity की रिकॉर्डिंग कैसे होती है, यानी Owners' Equity जब इंक्रीज हो रही होती है या डिक्रीज हो रही होती है तो उसको कब कब हम debit करते हैं और कब हम उनको credit करते हैं। तो debit credit rules Owners' Equity के पढ़ने से पहले हम देखते हैं Owners' Equity होती क्या है। Owners' Equity represent the owners claim to the assets of the business, यानी बिजनेस के assets पे जो ओनर्स का क्लेम होता है वो Owners' Equity कहलाती है। अब इसमें यहाँ पे आपके पास कैपिटल स्टॉक मौजूद है। कैपिटल स्टॉक यानी कि ये इन्वेस्टमेंट्स होती है बाय शेयर होल्डर्स या ओनर्स आप कह लें, स्टॉक होल्डर्स जो शेयर्स की सूरत में बिजनेस में इन्वेस्टमेंट करते हैं। और दूसरी एक और चीज़ इसमें मौजूद होती है डिविडेंड्स, यानी कि ओनर्स जब बिजनेस से ड्राइंग्स करते हैं, पैसे निकालते हैं, या आप अगर कॉरपोरेशन है, कंपनी है और ओनर्स को प्रॉफिट में से हिस्सा दे रहे हैं तो वो डिविडेंड्स कहलाते हैं। तो दो तरह की Owners' Equity से रिलेटेड जो है वो एंट्रीज होती हैं, ट्रांजैक्शंस होती हैं। Amount invested by the share holders जो कि कैपिटल स्टॉक होता है, या फिर बिजनेस से ओनर्स पैसे निकाल रहे होते हैं, ड्रॉ कर रहे होते हैं, विड्रॉ कर रहे होते हैं, वो आ, अगर सोल प्रोप्राइटर है तो उसको हम ड्राइंग्स कहते हैं और अगर कंपनी है तो फिर हम उसको डिविडेंड्स कहते हैं। तो जो हमारे रूल्स होते हैं वो हम देख लेते हैं। रूल्स हमारे लाइबिलिटी की तरह सेम होते हैं Owners' Equity के, और वो रूल क्या होते हैं कि अगर Owners' Equity इंक्रीज हो रही है तो हम उसको credit पे लिखते हैं। Owner Equity इंक्रीज कब होती है? जब इन्वेस्टमेंट बाय ओनर्स होती है, यानी कि अगर कंपनी के शेयर्स इशू हो रहे होते हैं या ओनर्स कंपनी के शेयर परचेज कर रहे होते हैं तो Owners' Equity इंक्रीज हो रही होती है क्योंकि इससे बिजनेस में पैसे आ रहे होते हैं। और डिक्रीज कब होती है Owners' Equity? डिक्रीज तब होती है जब ड्राइंग्स होती हैं या डिविडेंड्स इशू होते हैं, यानी कि Owners' Equity का पोर्शन डिविडेंड्स के तहत थोड़ा सा आप कह लें कि डिविडेंड की वजह से ओनर इक्विटी कम हो जाती है। अब हमारे पास कुछ बिजनेस ट्रांजैक्शंस हैं, वो ट्रांजैक्शंस हम देखते हैं कि इनकी रिकॉर्डिंग हम कैसे करेंगे एक्सेल शीट पे। तो ये कुछ ट्रांजैक्शंस हैं, इनको हम एक्सेल पर रिकॉर्ड करते हैं। अब आप जर्नल एंट्रीज का फॉर्मेट आप देख लीजिए। हमारे पास सबसे पहले हम नेम ऑफ द कंपनी लिख देते हैं और उसके बाद हम देखते हैं जर्नल जनरल जर्नल एंट्रीज लिखते हैं। डेट का कॉलम होता है, सबसे पहले हम डेट लिखते हैं। अकाउंट्स टाइटल यानी कौन कौन से अकाउंट्स इन्वॉल्व हैं, फॉर एग्जांपल कोई एसेट है आ, या फिर आपके पास कोई डिविडेंड इन्वॉल्व है, स्टॉक कैपिटल स्टॉक इन्वॉल्व है तो यहाँ पे हम वो लिखते हैं। उसके बाद debit और credit का कॉलम होता है। ट्रांजैक्शन हम डेट वाइज रिकॉर्ड करते हैं, यानी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में रिकॉर्ड करते हैं। और इसके बाद सबसे पहले हम debit अमाउंट लिखते हैं या debit अकाउंट लिखते हैं और उसके बाद हम credit अकाउंट लिखते हैं। ऐसा कभी नहीं होता कि पहले आप credit लिख दें और debit आप बाद में लिखें। अगर आप ऐसा लिखेंगे तो गलत हो जाएगा और एग्जाम में नंबर डिडक्ट भी हो सकते हैं। सो क्लास सबसे पहले हम ट्रांजैक्शन वन बाय वन देखते हैं। रूल हमारे पास ये मौजूद है कि इंक्रीज इन ओनर इक्विटी तो आ, हम कहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे? Credit पे रिकॉर्ड करेंगे। और अगर ओनर इक्विटी डिक्रीज हो रही होगी तो हम कहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे? Debit पे रिकॉर्ड करेंगे। ये रूल्स बिल्कुल लाइबिलिटी की तरह सेम है और assets के रिवर्स है, assets के वाइस वर्सा है। तो पहली ट्रांजैक्शन हम पढ़ते हैं और पहली ट्रांजैक्शन में क्या लिखा हुआ है? The company issued 4000 shares of capital stock at the rate 50 per share, यानी कि एक शेयर 50 का है और कंपनी ने 4000 शेयर्स इशू किए हैं। शेयर्स आप शेयर्स कह लें या स्टॉक कह लें, uh, जो शेयर कैपिटल है वो हम ब्रिटिश टर्म्स में कहते हैं और अगर आप कैपिटल स्टॉक की बात कर रहे हैं तो वो अमेरिकन टर्म्स में कहते हैं। दोनों का मतलब सेम ही है। सो, यहाँ पे अब आपके पास कंपनी ने शेयर्स इशू किए हैं। सो, कंपनी जब शेयर्स इशू करती है तो कंपनी के पास सबसे पहले तो कैश आता है। कैश आपका क्या है? एसेट है। और एसेट जब इंक्रीज होता है तो हम उसको कौन से कॉलम में लिखते हैं? जब भी कंपनी इन्वेस्टमेंट करती है, जब भी कंपनी शेयर इशू करती है तो कंपनी के पास जनरली कैश इंक्रीज हो जाता है। और फिर उसके पास कैपिटल स्टॉक या फिर शेयर्स इशू करती है तो कैपिटल स्टॉक, यानी ये नंबर ऑफ शेयर्स ये कैपिटल स्टॉक्स है और कैपिटल स्टॉक है और ये कैपिटल स्टॉक आपके Owners Equity है, इशू किए जा रहे हैं तो इंक्रीज हो रहे हैं। कैपिटल स्टॉक अगर इंक्रीज होता है तो कौन से कॉलम में आता है? Credit कॉलम में। और इसकी हम रिकॉर्डिंग किस तरह करेंगे? किस, कितने कितने नंबर ऑफ शेयर्स हमने इशू किए हैं, या तो टोटल अमाउंट दे दी जाएगी और अगर अमाउंट नहीं दी जा रही है तो नंबर ऑफ शेयर्स दिए जा रहे हैं। Four thousand number of shares मौजूद है, so four thousand number of shares हैं और एक शेयर कितने का है? एक शेयर उसने कहा है फिफ्टी का है, एक शेयर फिफ्टी का है, तो हम इसको फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो हमारे पास अमाउंट आ जाएगी जो कि कितनी आ रही है, टू हंड्रेड थाउजेंड या टू लाख के शेयर्स इशू किए हैं। तो इसकी ट्रांजैक्शन कैसे करेंगे? डेट वाइज करेंगे। सबसे पहले अगस्त 10 की ट्रांजैक्शन मौजूद है। कैश कंपनी के पास इंक्रीज हो रहा है। जब भी ओनर्स इन्वेस्टमेंट करते हैं बिजनेस में कैश इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि एसेट है इंक्रीज हो रहा है, तो हम उसको कौन से कॉलम में लिखेंगे, उसको हम debit कॉलम में लिख रहे हैं। 200,000 या, अ, 2 लाख कैश इंक्रीज हो रहा है। क्यों इंक्रीज हो रहा है? क्योंकि, अ, shares issued by the company और इन्वेस्टमेंट की है कैपिटल स्टॉक के अगेंस्ट, तो कैपिटल स्टॉक आपकी ओनर इक्विटी है, तो हमने यहाँ पे कैपिटल स्टॉक लिख दिया। और वो कितने का है वो आपके पास अमाउंट हम लिखेंगे या नंबर ऑफ शेयर्स नहीं लिखेंगे। अगर हमें नंबर ऑफ शेयर्स दिए होंगे और अमाउंट दी होगी तो अमाउंट ही लिखेंगे, या नंबर ऑफ शेयर्स के साथ आपको पर शेयर रेट दिया होगा तो हम पर शेयर से उसको मल्टीप्लाई कर लेंगे। So this was first transaction जिसमें हमारे पास कैश इंक्रीज हो गया, सो debit हो गया, कैपिटल स्टॉक डिक्री, कैपिटल स्टॉक भी इंक्रीज हो रहा है या ओनर इक्विटी भी इंक्रीज हो रही है, और उसको हमने रूल है कि अगर ओनर इक्विटी इंक्रीज होती है तो उसको हमने credit पे लिखना है। तो ये आपकी पहली ट्रांजेक्शन थी कैपिटल स्टॉक। कभी भी लिखा हो कि, अ, श-, अ, शेयर्स कंपनी ने सेल किए हैं या शेयर्स, अ, वाज सोल्ड और इस तरह की कोई ट्रांजैक्शन लिखी हो तो फिर हमारे पास सेम एंट्री, ये, ये एंट्री हम बनेंगे। या इन्वेस्टमेंट बाय शेयर होल्डर है तो भी हमारी यही एंट्री सेम एंट्री बनेगी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि कंपनी अगर डिविडेंड इशू करती है या डिक्लेयर करती है तो क्या होता है। अच्छा, डिक्लेयर करने का मतलब है कि सिर्फ अनाउंस किया है, अभी पेमेंट नहीं की है, यानी अभी कैश इन्वॉल्व नहीं है, कैश फ्यूचर में इन्वॉल्व होगा जब कंपनी पे करेगी। डिविडेंड्स क्या होते हैं? प्रॉफिट में से शेयर होल्डर्स को जो हिस्सा देते हैं, जो पार्ट देते हैं, वो डिविडेंड्स कहलाते हैं। जाहिर सी बात है शेयर होल्डर्स ओनर्स हैं, तो प्रॉफिट में से जो भी, अ, उनको अनाउंस होगा डिविडेंड उनको दिया जाएगा, क्योंकि प्रॉफिट, अ, की इंटाइटलमेंट ओनर्स की होती है और shareholders are the owners of the company, तो उनको प्रॉफिट में से हिस्सा मिलता है। अब यहाँ पे आप देखिए कि नेक्स्ट ट्रांजेक्शन जो लिखी हुई है वो लिखी हुई है कि the company declare a 3 lakh cash dividend to stock holder. यहाँ पे वर्ड डिक्लेयर का है, अभी दिया नहीं है कैश, अभी, अ, इन्वॉल्व नहीं है। तो, अ, सबसे पहले तो हम यहाँ देखते हैं डिविडेंड्स की बात हो रही है। डिविडेंड्स क्या है? ये Owners' Equity का पार्ट है और डिविडेंड्स देने से ओनर इक्विटी आमतौर पे, अ, आप कह लें, अ, कुछ, अ, म, बुक्स में इसको एक्सपेंस भी ट्रीट किया हुआ है, जो कि गलत ट्रीट किया हुआ है। बेसिकली ये कंपनी का, अम, Owners' Equity या रिटेन अर्निंग का पार्ट होता है। सो डिविडेंड्स की वजह से Owners' Equity क्या हो रही होती है, डिक्रीज हो रही होती है।
Owners Equity डायरेक्टली इस तरह डिक्रीज हो रही होती है कि रिटेन अर्निंग डिक्रीज हो रही होती है। जब हम स्टेटमेंट ऑफ रिटेन अर्निंग बनाते हैं तो डिविडेंड हम उसमें से डिडक्ट कर रहे होते हैं, तो रिटेन अर्निंग डिक्रीज हो रही होती है तो अल्टीमेटली Owners' Equity भी डिक्रीज हो जाती है। तो रूल ये है कि जब Owners' Equity डिक्रीज होती है तो उसको हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं? Decrease in Owners' Equity is recorded by debit, तो हम उसको यहाँ पे debit पे रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो ये, अ, डिविडेंड्स हमेशा हम कहाँ रिकॉर्ड करेंगे? Debit पे रिकॉर्ड करेंगे, तो ये हम debit पे रिकॉर्ड कर लेते हैं। और सिर्फ डिक्लेयर्ड का वर्ड है, यानी अभी दिया नहीं है, फ्यूचर में देंगे, अभी दिया नहीं है फ्यूचर में देंगे, तो जो अमाउंट फ्यूचर में देने वाली होती है वो पेबल्स होती है। तो ये कौन सी पेबल्स हैं? डिविडेंड्स पेएबल, यानी ये भी एक लायबिलिटी की एक टाइप है। और ये क्या टाइप है? ये डिविडेंड पेएबल कहलाती है, यानी कि ये वो डिविडेंड है जो कंपनी ने डिक्लेयर कर दिए हैं लेकिन अभी दिए नहीं हैं। लायबिलिटी है, लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो credit पे होता है। सो, अब हम इसको हम रिकॉर्ड करते हैं। 18 अगस्त की ट्रांजैक्शन है, यानी हमारे पास डिविडेंड्स debit हो जाएंगे। और कितने डिविडेंड है, हमने कितने 3 लाख के अनाउंस किए थे, तो 3 लाख के डिविडेंड हो गए। और अभी हमने पे नहीं किए, अगर हम पे करते तो हमारे पास से कैश चला जाता, तो हमने पे नहीं किए, पेबल्स हैं, तो हमने यहाँ पे डिविडेंड्स पेबल लिख लिया, लायबिलिटी क्रिएट कर दी। और कितनी अमाउंट, सेम अमाउंट, क्योंकि जितने से हम debit करते हैं उतने से ही हम credit करते हैं। यही हमारा double entry system का रूल है, अ, इसी को हम डुअलिटी कॉन्सेप्ट भी कहते हैं। सो डिविडेंड्स हमने debit किया, डिविडेंड्स Owners' Equity है, Owners' Equity जब भी इंक्रीज होती है तो debit पे, और लायबिलिटी भी इंक्रीज हो रही है क्योंकि हमने ये फ्यूचर में पे करने हैं, इस वजह से हमने इसको credit किया है। उसके बाद नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हमारी जो है, नेक्स्ट ट्रांजैक्शन अगस्त 24 की है, जो अभी हमने 18 अगस्त को डिविडेंड डिक्लेयर किए थे वो डिविडेंड हमने पे कर दिए, यानी कि paid a, uh, paid a 2 lakh, uh, cash dividend to the stock holder, यानी उनमें से हमने, अ, जो है जो ये डिक्लेयर किए थे उनमें से ही हमने डिविडेंड दे दिए। तो, अ, अब इसमें दो चीजें हैं। पहली बात तो ये कि ये paid a dividend 2 lakh cash, uh, cash dividend है, तो इसका मतलब है हमने यहाँ पे डेट रिकॉर्ड की है और हमने डिविडेंड्स दे दिए, तो जो ये पेबल है, लायबिलिटी है, ये कम हो गई, और लायबिलिटी कम हो जाए तो उसको हम debit पे लिखते हैं। सो डिविडेंड्स पेबल, हमने कितने से लायबिलिटी हमारी कम हो रही है, हमारी लायबिलिटी कम हो रही है टू लाख से। तो यहाँ पे हमने टू लाख से लाइबिलिटी अपनी कम कर दी। और आपके पास से क्या चीज कम हो रही है? पेड है, यानी चला गया। क्या चीज चला गया आपके पास से, क्या कम हो गया? कैश आपके पास से कम हो गया। तो कैश हमने credit कर दिया। कितनी अमाउंट से हमने credit कर दिया? टू लाख से हमने credit कर दिया। तो हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि ये जो डिविडेंड हमने पे किए हैं ये हमने 18, अ, अगस्त वाले डिविडेंड जो थे, जो कि हमने अनाउंस किए थे तीन लाख, उसमें से हमने दो लाख डिविडेंड पे कर दिए हैं, अ, कैश कंपनी के पास से चला गया है। और लास्ट ट्रांजैक्शन अगर हम देखें, लास्ट ट्रांजैक्शन आपने ना सिर्फ डिविडेंड डिक्लेयर किए हैं बल्कि आपने पे भी कर दिए। Dividend and paid a cash, declare and paid a cash dividend to the stock holder, यानी कि ये एंट्री अब आप डायरेक्ट बना लेंगे। ये ट्वेंटी सिक्स अगस्त की बात हो रही है, आपने यहाँ पे डिविडेंड्स ना सिर्फ डिक्लेयर किए तो आपके पास, अ, डिविडेंड्स आपकी, अम, स्टॉक होल्डर इक्विटी है, और, अ, डिविडेंड जब आप इशू करते हैं तो स्टॉक होल्डर इक्विटी डिक्रीज हो रही होती है। और रूल हमने क्या लिखा है कि स्टॉक होल्डर इक्विटी अगर डिक्रीज हो रही हो तो हम debit पे लिखते हैं। तो यहाँ पे हमने debit पे इसकी अमाउंट लिख देनी है और इसकी अमाउंट हमने कितनी लिखनी है, कितना आपने, अ, थ्री लाख का डिविडेंड आपने डिक्लेयर्ड एंड पेड है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं थ्री लाख। जिस दिन आपने डिक्लेयर किया उसी दिन आपने पे कर दिया। अगर आपने उसी दिन पे कर दिया तो आपके पास से क्या चला जाएगा, आपके पास से कैश चला जाएगा। तो डायरेक्ट हमने यहाँ पे कैश की एंट्री कर दी है थ्री लाख से। सो ये Owners Equity से रिलेटेड आपके रूल्स थे। ओनर इक्विटी में दो खास चीजें हैं, दो एंट्री, अ, या दो मेन, अ, आप कह लें अकाउंट्स का जिक्र होता है। सबसे पहले कैपिटल स्टॉक की हमने बात की। Capital stock investment by share holders होते हैं, और जब भी इन्वेस्टमेंट बाय शेयर होल्डर्स होते हैं तो Owners Equity इंक्रीज होती है। और इंक्रीज ऑफ Owners Equity हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं? Credit पे। तो आप ये देख लें, ये हमने credit पे रिकॉर्ड किया है। जबकि जो डिविडेंड्स है उसकी वजह से Owners Equity डिक्रीज हो रही है। तो अब आप देख लीजिए कि यहाँ पे भी डिक्रीज हो रही है और यहाँ पे भी डिक्रीज हो रही है। तो ओनर इक्विटी अगर डिक्रीज होती है तो उसको हम debit कॉलम में रिकॉर्ड करते हैं। तो ये थी टोटल हमारी, अ, Owners Equity की ट्रीटमेंट कि Owners Equity कब debit पे रिकॉर्ड होती है और कब credit पे रिकॉर्ड होती है। That's it from this lecture. Take care class.